और यह दुनार का रोपन किया जा रहा है श्री धामी सर द्वाला और यह देखोईना ने कितने अच्छा लाइन से लगाया है और यह देखों इत्ती बड़ी गेंति उठाई है और इससे चोटा सा गड़ा बनाया जा रहा है कीचन गार्डन का निर्माण यहां पर किया जारह है और जिसमें सांदार मेथी, पहाड़ी, लाई, मूली का उत्पादन यहां किया जाएगा और यहां पर स्टाफ के द्वारा भी सहयोग दिया जा रहा है साथ महें स्काउट दल के सदश्य यहां पर भारत स्काउट गाइट के द्वारा यहां पर सौंदार कीचन गार्डन का निर्मा और यह है हमारा कीचन और यहां पर बन रहा है गार्डन और जो यह गार्डन दिख रहा है इस वाले गार्डन में लाइब होई गई है और उस वाले गार्डन में जो है पहाडी मूली सांदार गोल मूली यहां पर और एक नया गार्डन यहां पर हम धुणार लगाएंगे जो हमारे डाल में जो है जालने के काम आएगा, तो यहाँ पर संदार शहयोग हमारे चहन जी के द्वारा दिया जा रहा है हमारे स्काउट डल को किचन गार्डन के निर्मान के लिए, जेकर थोड़ी सी कम है, और मिट्टी में देख रहे हैं, आप पूरी नमी है, तो संदार यहाँ पर उत्पादन हो जाने वाले सातार दिन में कुछ भीज यहाँ पर जम के आ जाएगा, तो गडिया जी भी यहाँ पर पूरा अपना गाइडेंस से देते हुए, पुराने किसान है यह लीली गाउं के, लीती गाउं के, और यह हमारे जानसार के किसान, जानसार बाबर उत्राखंड जो कि आल और सेव के लिए बहुत परशिद्ध है, और यह धपोला जी लाए है हमारे लिए, परमोध धपोला जी धुगार का बीच, जो कि डाल में डमार डालने के काम आता है धुगार, और यह बन गया हमारा संदार किच्चन गार्डन, बहुत सालों बाद आज खोदने का मौका मि ततकाल इन समय में उन्हाने हमको विद्याले में हमारे समय क्रिशी का पिरेड चलता था, उस समय में विविन परकार के सबजियां विद्याले में उगाई जाती थे, जैसे प्या, लसून, मूली, मेथी, राई, और गाजर, यहां तक कि जीरा भी हम उगाते थे, तो हमारे स कि विद्याले में बच्चों से क्रिशी के कारिया भी कराये जाते थे, और उनको जो क्या आज कर आमारे कि जो पिरेड नहीं चलता है, बिद्याले में नहीं, बल्कि पूरे उत्राखन में, क्योंकि उत्राखन में सभी को मालूम है कि क्रिशी के लिए उत्राखन की भोगली जो इस्तिती है वो ठीक ही है यह छोटे-छोटे खेत है सीरी नुमा खेत पाए जाते हैं तो सबसे आगरे रहेगा कि विद्याले में क्रेट क्रिशी का लगाया जाए ताकि बच्चे भी क्रि हरी सब्यों का आनद भी ले सकने हैं दन्यावासर और यह बागेश्वर जन्पत के हमारे स्काउट मास्टर है और यह इनी के द्वारा यहां पर जो कीचन गार्डन का निर्मान है इनी की देख रेग में किया जा रहा है और इनको बहुती अची क्रिशी की जानकारी है और देखो इन्होंने कल भी आगे मा आपको खेती दिखाता हूँ चोटी-चोटी खेत बनाए इन्होंने इसमें मैनी से पूछना चाहूंगा देखो इन्होंने कल मैनी ता इसमें यहां पर बहुती अच्छा पतानी सबजी कुछ बोई या भी इनी से पूछते हैं सर जाना चा एक फीट से दो फीट के बीच पत्ते होंगे, जो इसकूल में हम हरी सब्जी बच्चू को मिडडे मिल के माध्यम से चिलाएंगे, यह हमारी शोच है, देखें, अगर बंदर यहां पर अपना आतंक नहीं करते हैं, तो अक्से से उत्पादून करके हम फ्लान की कोशिश आपका भी स्वागत है, आप भी आईए, यह इननने सही बात कही है, क्योंकि यहां पर आपको देख रहे होंगे, बड़े बड़े पेड़ है, यह इन पेड़ों में बंदर रो जाते हैं, और वो अपना आतंक यहां पर फैलाते हैं, क्योंकि हमारी यह अमरूत का पेड़ ह अमरूत में सारे अमरूत खा जाते हूँ, देखिए यह सरके द्वारा क्यारी बनाई जा रहे हैं, और यह गेंती उठाते हुए, पुना एक बार इसकी द्वारा खुदा ही करते हुए, और इसका जो उरबड़ता है, इसकी और ही पैदा करना चारे हैं, और अब खेत को भी क्यारी को पूरा प्लेन करना चाहरे हुए, अब सर से पूछने हम, हम लोग धुनार उगाएंगे, धुनार धुनार जो है, डाल में डालने का काम आता है, बहुत टेस्टी इससे डाल होती है, और यह बहुत मेडिशनल प्लांट है धुनार, प्राशने काल में हमारे गुज भी नहीं खाता है, यह है धुनार के पॉंधे, तो इसका उत्पादन प्राचिन काल स्वी बुजुर्गे यहां पर किया करते थे और डाल में जैसे प्राथे बनाने हैं, और बहुत सारे शबजी में जोली बनानी है, इसके काम आता था, तो परमोद धबोला जी के द्वार में शुजक्षित रखी गई हैं, तो विध्याले में यह उपलब्द कराते जा रहे हैं मिरंतर, तो बने रही है नागदेव बीडियो के साथ, अगर सब्सक्राइब न किया हो तो जरूर सब्सक्राइब करें, अगले वाले हपते में या अगले मेहने हम आपको आप नागदेव बीडियो के साथ आप बने रही है, नागदेव बीडियो आपको भारत की और उत्राखंड के जो भोगलिक स्थिति यहां की नदिया है, यहां के उंचे-उंचे परवत है, और यहां की जो सामाजी कृती रिवाज है, जो यहां के तीश तेवार है, उसके पारे में, में नागदेव बीडियो में आपको बहुत अच्छी जानकारी मिलेंगी, और इसके जो नागदेव बीडियो के जो मालिक है, यह जो सीओ है, ओनौर है, श्री राजिंदर सिंग धामी जी है, और आज इनके दोरा यह इतना पूर्णी कारी किया जा रहा है, तो आप से गुजारिश है कि एक बार नागदेव बीडियो को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें, और अधिक से अधिक लोगों तक ज्यादा से ज्यादा शेयर करें, और दोस्तों कमेंड भी जरूर करें आपको कैसे लगा, और यह धुनार का रोपन किया जा रहा ह है, और यह बिद्याले में अब जो करी बनेगी मिड्य मिल में, उसमें धुनार भी डाला जाएगा, और आप भी आईए यहां की करी चावल खाने, बहुत अच्छा करी चावल बनता है, पूरा पारी फ्लेयर में, और यह धुनार लगाते हुए, देखिए, कितने मज़े से लगा रहे हैं, इनके हाव आओ देखिए, अगर यसी मैनत करते हैं, तो क्यों नोगता, जो बॉया होई तो उगेगा, जो सब बॉया होई उगेगा, जम गया ना, तो सालों साल इसको कुछ में होना है, अगर लग गया इसकी जड़ पकर ली, तो हमेशा पूरे आसपास की गाओं वाले भी पूरे धुनार का मज़ा ले सकते हैं, अपने डाल में जो है, इस मेडिशनल प्लांट का मज़ा, सब लोग ले सकते हैं, यहां से ले जाके, और बच्चे तो लेंगे ही लेंगे, एक पौस्तिक भोजन के साथ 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 वाद भी उनको जो है इस धुनार क मिलेगा, तो अन्य अब इस फुरकार के पहारी फसलू के बारे में जानने के लिए बने रहे हैं, नागदे वीडियो के साथ सब्सक्राइब न क्या है, तो जरूर नीचे जो लाल वाला बटन आ रहा है, उसको दबा दें, अगर लाल वाला बटन में आ रहा है, तो कोई बा जसके जड पाय जगजन में चार, भॉ्र वालाइब जिसस्तराइब हैयाया है, जढ रहा है क्या है, तो कामें एू जए हमाला बटन आ जए जिखो संवाजन में पाल रहा है, मिश्ट है मैं जह हुआ है।